हेलो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चनल ट्रू टीज के अंदर तो कल मैश था नेपाल वर्जेज पाकिस्तान का तो पाकिस्तान ने मैश तो जीत लिया पर ये मैश है वो इतियास में याद जरूर रखा जाएगा क्यों क्या हुआ था इस मै चैनल पर अभी तक नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा चलते हैं टोपिक की और तो नेपाल ने हैं वो टोस्त जीता था और उन्होंने पहले है वो बल्लेबाजी करने का फेसला लिया था नेपाल टीम के शुरुआती 6 विकेट है वो मात्तर गुन 40 र रनों पर 8 विकेट है वो गवा दिये थे लेकिन यहां से सोमपाल कामी और 35 जीयम की जर्नी है वो शुरू होती है और 58 रनों की एहम साजेदारी की उसके बाद अंतिम विकेट के लिए गुंचास रन जोड़े थे सोमपाल कामी और 35 जीयस ने जिसमें सोमपाल ने एक तरफ रनों के लक्सिया के जवाब में पाकिस्तान के सलामी बल्लेबाजों ने सदी हुई शुरूआत की हसिबुला खान ने 12 वैसेम आयूस ने 24 रन बनाए इसके बाद तीसरे विकेट के लिए आमेर युसूफ और तैयब दाहिर के बी 64 रनों की अच्छी साजेदारी हुई तै तैयब ने 51 रनों की शांदार पारी खेली और अपनी टीम को जीत की तरफ लेकर गए अंत में कामरान गुलाम ने 31 रन तेजी शेब बनाकर पाकिस्तान को जीत दिला दी नेपाल की तरफ से ललित राजबंसी ने सबसे ज़्यादा तीन विकेट प्राप्त किये पाकिस्तान का अगला मुकाबला UAE से होगा तो 19 जुलाई को इंडिया एक एक खिताफ जोड़दार मुकाबला भी देखने को आपको मिलेगा इसमें खास बात ये थी कि पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी टीम ने शुरुआती 6 विकेट प्राप्त कर लिए only 40 रनों पर अभी तक ऐसा पांदार होने वाला है और इतियास के पन्नों में है यह यादगार मैच होने वाला है तो इसी के साथ सची और सटिक घटना नेपाल की जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो के पांदार